एक तक पूर के धरम पतनी शो में फहमान ने तोड़ी चुपी सुंबुल तौकिर खा की एंट्री पर कह दी ये बड़ी बात फैंस सुनकर हो जाएंगे शौक तो फिर चलिया आपको बताते हैं कि क्या कुछ का है फहमान खान ने आखिर कब होगी सुंबुल के एंट्री धरम पतनी में एंट्री और ये खुद बखुद एक तक पूर ने ऑफिशल एनाउंस कर दिया है जिसके बाद सुंबुल ने भी अपने इस प्रोजेक्ट को लेकर काफी जादा एक्साइटेड हैं तो दूसरी तरफ धरम पतनी के लीड एक्टर फहमान खान का आया है ये बड़ रियक्शन फहमान खान ने कहा कि I am looking forward to work with सुंबुल और सुंबुल के साथ काम करना मेरे लिए एक बहुती सम्माने और बहुती अच्छी बात है क्योंकि मैं सुंबुल के साथ इमली शो से जुड़ा हुआ हूँ और सुंबुल तौकिर खा कि अगर धरम पतनी शो में एंट इकता कपूर का ये शो कलर्स का नंबर वन शो बन सके दरसल आपको बता दे धरम पतनी शो इन दिनों टियारपी की खराब रेटिंग के चलते गुजर रहा है और इकता कपूर ने ये बड़ा फैसला इसी को देखते हुए लिया है कि अगर सुंबुल के एंट्री धरम पतन शो में होती है और यही वो बड़ी वज़ा है जिसकी बात फैमान खान भी करते नजर आए इशारो इशारो में कि अगर सुंबुल तोकिर खाती है तो सुंबुल जो है वो टियारपी क्वीन है और मुझे काफी कमफरटेबल फील होगा सुंबुल के साथ काम करके फिलहाल आपकी क्या है राइफ सुंबुल और फैमान की इस केमेश्टरी पे लिखेगा जरूर अपना अपिनियन कमेंट बॉक्स में और इसी तरीके की वीडियो के लिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए बाई